कांग्रेस नेता और वायनाड से सांसद राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता शुक्रवार को रद्द कर दी गई। लोकसभा सचिवालय की ओर से इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई। राहुल को गुरुवार को सूरत की अदालत ने मोदी उपनाम से जुड़े मानहानि मामले में दो साल की सजा सुनाई थी। इसके बाद फौरन ही उन्हें जमानत भी मिल गई। राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता जाना उनके लिए दूसरा बड़ा झटका है, यानी कि दो दिन में राहुल को दूसरा बड़ा झटका लगा। राहुल गांधी की सदस्यता जाने के बाद सवाल उठने लगा कि सदस्यता रद्द करने की अधिसूचना में लोकसभा सचिवालय की ओर से क्या कहा गया है। इस अधिसूचना का असर राहुल के चुनावी करियर पर क्या पड़ेगा, उनके पास आगे क्या विकल्प हैं, ये सारी चीजें मैं आपको बताता हूं। राहुल के लिए सबसे पहले आगे क्या रास्ते हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद से किसी भी कोर्ट में दोषी ठहराए जाते ही नेता की विधायकी सांसदी चली जाती है, जैसा कि राहुल के साथ हुआ। इसके साथ ही अगले छह साल के लिए वो व्यक्ति चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य हो जाता है। राहुल की सांसदी चली गई, अगर कोर्ट से भी उन्हें राहत नहीं मिलती है तो राहुल 2024 और 2029 का लोकसभा चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। राहुल के सामने विकल्प क्या है? राहुल गांधी को इस सजा के खिलाफ अपील करने के लिए सूरत कोर्ट ने 30 दिन की मोहलत दी है। राहुल सजा के खिलाफ कोर्ट जाएंगे। कोर्ट अगर सूरत की अदालत के फैसले पर रोक लगाती है तो उन्हें राहत मिल सकती है। वहीं राहुल लक्षद्वीप के सांसद मोहम्मद फैजल के मामले की तरह राहत की भी उम्मीद कर सकते हैं। फैजल को एक मामले में 10 साल की सजा हुई थी, उनकी सीट पर उपचुनाव का ऐलान भी हो गया था। हालांकि हाईकोर्ट ने चुनाव पर रोक लगा दी थी। राहुल गांधी उन्हें अयोग्य करार दिए जाने के लोकसभा महासचिवालय के फैसले को अदालत में चुनौती दे सकते हैं। नियम क्या है वो भी समझिए। दरअसल 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने लोक प्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन को लेकर ऐतिहासिक फैसला सुनाया था। कोर्ट ने इस अधिनियम की धारा आठ चार को असंवैधानिक करार दिया था। इस प्रावधान के मुताबिक आपराधिक मामले में दो साल या उससे ज्यादा सजा के प्रावधान वाली धाराओं के तहत दोषी करार किसी निर्वाचित प्रतिनिधि को उस सूरत में अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता था अगर उसकी ओर से ऊपरी न्यायालय में अपील दायर की गई हो। यानी धारा आठ चार दोषी सांसद विधायक को अदालत में निर्णय के खिलाफ अपील लंबित होने के दौरान पद पर बने रहने की छूट प्रदान करती थी। इसी को लेकर जो अध्यादेश आया था, राहुल गांधी ने उसकी बड़ी मुखालफत की थी। राहुल गांधी ने उसे बकवास तक करार दिया था और उसे फाड़ने तक की बात कही थी। आपको याद होगा उस समय अजय माकन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। कांग्रेस के लिए भी ये चौंकाने वाली बात थी। हालांकि सरकार उस समय यूपीए की ही चल रही थी, मनमोहन सिंह उस समय प्रधानमंत्री थे, आरजेडी का मामला था। राहुल गांधी की इमेज इससे और बेहतर होती ऐसा महसूस किया जा रहा था, लेकिन ऐसा लगता है कि वो अध्यादेश या उसके वो अध्यादेश उस समय पारित होता और ये स्थिति बनी रहती कि हायर कोर्ट में अपील करने के बाद आपकी सदस्यता रद्द नहीं होगी, तो राहुल गांधी की सांसदी आज शायद बच जाती। लेकिन ये अध्यादेश या इस, इसकी मुखालफत करना ही राहुल को भारी पड़ा। हालांकि राहुल ने उस समय आज से कई सालों पहले इस अध्यादेश की मुखालफत की थी और उसके बाद ये मामला काफ़ी लंबे समय से चल रहा था। चार साल तो इसी मामले को हो गए, मानहानि का जो मामला था, और राहुल गांधी को सज़ा मिली। दोनों मामले अलग अलग हैं, लेकिन आज फिर इनको एक साथ जोड़कर देखा जा रहा है।
राहुल गांधी को सजा क्यों हुई है, कितना गंभीर मामला रहा है, उसको भी समझिए, क्योंकि इस पर जमकर राजनीति हो रही है। कांग्रेस का आरोप है BJP घेर रही है, अलोकतांत्रिक है, तानाशाही है, लेकिन ये कोर्ट का मामला है और कोर्ट में साक्ष्य रखे जाते हैं, कोर्ट दोनों पक्षों को सुनता है, उसके बाद में अपना फैसला सुनाता है। राहुल गांधी की ओर से 2019 में मोदी सरनेम को लेकर एक टिप्पणी की गई थी और सूरत की अदालत में इसी पर सुनवाई चल रही थी। कोर्ट ने उन्हें धारा 504 के तहत दो साल की सजा सुनाई है। कोर्ट ने पाया कि उन्होंने एक समुदाय विशेष को नाराज किया है और ये उनके लिए आपत्तिजनक टिप्पणी है, क्योंकि किसी व्यक्ति विशेष पर नहीं, उन्होंने पूरे मोदी समुदाय, कितने मोदी ढूंढेंगे तो मिल जाएंगे, और चोर सर, चोर से मोदी सरनेम को उन्होंने कंपेयर कर दिया था। कई मोदी हैं जो इससे नाराज हो गए थे। हालांकि कोर्ट के फैसले पर अमल के लिए तीस दिन की मोहलत भी मिली है। इसके साथ ही उन्हें तुरंत जमानत भी दे दी गई। राहुल ने क्या कहा था? उन्होंने 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान कर्नाटक के कोलार की एक रैली में यह कहा था कि कैसे सभी चोरों का सरनेम मोदी है। इसी को लेकर भाजपा विधायक और गुजरात के पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने राहुल गांधी के खिलाफ यह मानहानि का मामला दर्ज करवाया था। उनका आरोप था कि राहुल ने अपनी इस टिप्पणी से समूचे मोदी समुदाय की मानहानि की है। राहुल के खिलाफ आईपीसी की धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ यानी मानहानि के तहत मामला दर्ज किया जाए। इसी में सुनवाई हुई, चार साल का समय लगा। राहुल ने भी अपना पक्ष रखा था, लेकिन कोर्ट ने माना कि वो निर्दोष नहीं है। इस मामले में उनको दोषी पाया गया, दो साल की सजा दी गई और दो साल की सजा मिलते ही उनकी सांसदी चली गई।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।